तो आज की यह वीडियो बीए पंचम सेमेस्टर के हिंदी वाले छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करेंगे हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्न और उसके उत्तर के बारे में, जो कि आपके एग्जाम के नज़रिए से बहुत ही हेल्पफुल है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखते रहिएगा, ध्यान से पूरी जानकारी ले लीजिए। पहले यहाँ पर है आपका बीए का तृतीय वर्ष, ठीक है, सेमेस्टर आपका पंचम है, यानी कि बीए पंचम सेमेस्टर, फिफ्थ सेमेस्टर, सब्जेक्ट आपका हिंदी है और जो हिंदी का वो सेकेंड पेपर यानी कि द्वितीय प्रश्न पत्र, जिसका नाम है हिंदी का राष्टीय काव्य। आप सभी को मालूम है कि पंचम सेमेस्टर में पर सब्जेक्ट के दो पेपर होते हैं, तो ये हिंदी का सेकेंड यानी कि द्वितीय प्रश्न पत्र है। इसी से जुड़े सारे क्वेश्चन एंड आंसर होंगे। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। तो आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि भारतेंदु युग में राष्ट्रीयता की दो धाराएं थी, देश प्रेम व राजभक्ति के बारे में स्पष्ट कीजिए। यानी कि जैसे कि आपने द्विवेदी युग, भारतेंदु युग, ठीक है, रीत काल, बहुत सारे युग और काल के बारे में जानते हो। जैसे भारतेंदु युग है, इसमें राष्ट्रीयता की दो धाराएं थी, ठीक है, जिस पहला है देश प्रेम और दूसरा है राजभक्ति, ठीक है। तो इसके बारे में आपको लिखना है। बहुत ही हेल्पफुल, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि आपका जो सेकेंड पेपर है हिंदी का, यानी कि हिंदी का जो द्वितीय पेपर है, इसका नाम ही है हिंदी का राष्टीय काव्य, ठीक है। कि वो सभी रचनाएं, वो वो सभी काव्य कविताएं, ठीक है, जो देश के हित में, देश प्रेम के लिए लिखी गई हों, वही सारे इसमें डिस्कशन होता है, ठीक है, सेकेंड पेपर में। तो लिखेंगे हिंदी साहित्य के इतिहास में आधुनिक काल के प्रथम चरण को भारतेंदु युग के नाम पे जाना जाता है। याद रखेंगे, हिंदी साहित्य के इतिहास में आधुनिक काल के जो सबसे पहला चरण है उसको भारतेंदु युग से नाम से जानते हैं, ठीक है। भारतेंदु हरिश्चंद्र को हिंदी साहित्य के आधुनिक युग के प्रतिनिधि कवि या लेखक के रूप में प्रतिष्ठा प्राप्त हुई, ठीक है, और इन्हीं के नाम से ही भारतेंदु युग का नाम पड़ा, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के नाम से ही, ठीक है। तो वही यहाँ पर बताया गया है कि प्रथम चरण को भारतेंदु युग के नाम से जाना जाता है। भारतीय भारतेंदु हरिश्चंद्र को हिंदी साहित्य के आधुनिक युग के प्रतिनिधि कवि या लेखक के रूप में प्रतिष्ठा प्राप्त है। वे साहित्यकारों के नेतृत्वकर्ता, समाज को दिशा देने वाले सुधारवादी विचारक, एक प्रमुख कवि, लेखक और समाज सुधारक हैं। भारत के प्रति भक्ति भाव जगाने और जनमानस को स्वतंत्रता के प्रति उत्साहित करने वाले नायक के रूप में देखे जाते हैं। यानी कि देश से प्रेम करिए, देश के हित में कुछ काम करिए, ठीक है, देश को गौरवान्वित साबित करिए, ठीक है, और देश के लिए हर तरीके से खड़े रहिए, वो चाहे आपका फाइनेंशियली हो, चाहे वो फिजिकली हो, किसी भी तरीके से आप देश के लिए मर जाने तक के सारे वादे जो हैं पूरे कर सकते। मतलब कि यहाँ कोई बात आ जाए तो आप देश के लिए अपने आप को न्यौछावर कर सकें, कर सकते हैं, ठीक है। ये वाली प्रेरणा और ये वाली बात कही है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने, और आप स्वतंत्र हैं और स्वतंत्र नायक के रूप में आप देखे जाते हैं, ठीक है। और वहीं पर यहाँ लिखा है कि भारतेंदु युग अट्ठारह सौ अड़सठ से 1902 आधुनिकता का प्रवेश द्वार माना जाता है, ठीक है। ध्यान रखेंगे डॉक्टर नागेंद्र ने भारतेंदु युग को पुनर्जागरण काल की संज्ञा दी है, ठीक है। भारतेंदु युग को पुनर्जागरण काल कहा है डॉक्टर नागेंद्र वर्मा ने। ये यहाँ पर एक प्लस क्वेश्चन है और पॉइंट भी है, ठीक है। और इस युग की कविताएं हैं, इसमें देश और जनता की भावनाओं और समस्याओं को पहली बार अभिव्यक्ति मिली, यानी कि इसमें जो देश है, ठीक है, उसके में जो जनता रहती है उनकी समस्याएं और उनकी जो भावनाएं हैं उनको देखते हुए रचनाएं रची गई हैं, ठीक है। इसी प्रकार आप यहाँ पर अगला पॉइंट है कि कवियों ने सांस्कृतिक गौरव का चित्र प्रस्तुत कर लोगों के आत्मसम्मान की भावना भरने का प्रयत्न किया है। भारतेंदु युगीन राष्ट्रीयता दो धाराओं में बहती दिखाई पड़ती, पहली देश प्रेम की, दूसरी है राजभक्ति की। तो इस प्रकार आप इसके बारे में लिखेंगे। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, एग्जाम में आने की उम्मीद पूरी जताई जा रही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रस्तुत है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जीवन परिचय दीजिए। तो इसके जीवन परिचय इनका लिखेंगे और ये बहुत प्रसिद्ध कवि हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र जी जो हैं, सुधी पत्रकार, कवि, नाटककार, निबंधकार एवं आलोचक आदि के रूप में प्रसिद्ध हैं, ठीक है। नाटककार भी हैं, निबंधकार भी हैं, ठीक है, और एक पत्रकार भी हैं, ठीक है। इसके ए, मतलब कि इन, इनको इसी के रूप में प्रसिद्धि मिली है। अपने अल्प जीवन में, यानी कि अपने जीवन जो रहा इनका बहुत ही कम समय का रहा है, उसी अल्प जीवन में इन उन्होंने साहित्य के क्षेत्र में इतना महत्वपूर्ण इतना महत्वपूर्ण कार्य किया है कि उनका युग भारतीय युग के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। यानी कि इनके नाम पे ही एक युग का नाम पड़ गया जिसका नाम है भारतीय युग, ठीक है। वास्तव में वे हिंदी साहित्य गगन के इंदु ही थे। आज भी हिंदी साहित्य का या इंदु अपने दिव्य आलोक से हिंदी साहित्य लोक के या फिर हिंदी साहित्य लोक को दीप्तमान कर रहा है। भारतेंदु हरिश्चंद्र का जो जन्म है वो 1907 ईस्वी में, संवत की बात करें तो 1907 और सन की बात करें तो 1850 में हुआ था। इनके पिता का नाम गोपाल चंद्र गिरधर दास था। पारिवारिक दायित्व के बोझ के कारण ये विधिवत शिक्षा प्राप्त नहीं कर सके, तथापि इन्होंने हिंदी, बांग्ला, संस्कृत एवं मराठी भाषा का अच्छा ज्ञान प्राप्त किया। यानी कि जो इनकी शिक्षा वो अच्छे से नहीं हो पाई, लेकिन इन्होंने घर पर ही रहकर और थोड़ी बहुत इधर उधर से नॉलेज लेकर बांग्ला, संस्कृत, मराठी, हिंदी जैसी भाषाओं का ज्ञान प्राप्त किया है। और भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की माता जो थी उनका जो देहावसान है वो पाँच वर्ष से, मतलब कि जब पाँच वर्ष के भारतेंदु हरिश्चंद्र जी थे तभी उनका देहावसान हो गया था इनकी माता जी का, ठीक है। और तत्पश्चात मतलब इसके बाद पिता की मृत्यु हो गई, मतलब कुछ दिन के बाद इनके पिता की भी मृत्यु हो गई। जब इनके पिता की मृत्यु हुई तो उनकी अवस्था मात्र दस वर्ष की थी। कितनी थी? दस वर्ष की थी, मात्र दस वर्ष के ही थे तब इनकी पेरेंट्स माता पिता का देहावसान हो गया था। चौंतीस वर्ष चार माह की अल्प अवस्था में संवत उन्नीस सौ इकतालीस सन अठारह सौ पचास में इनका भी निधन हो गया। यानी कि इनका जो जीवन काल रहा है वो सिर्फ और चौंतीस वर्ष रहा है।
कहा जाता है कि ना जो अच्छे इंसान होते हैं, जो देश के लिए समर्पित होते हैं, जो समाज के लिए समर्पित होते हैं, उनका समय ज़्यादा नहीं रहता, ठीक है। जो पाखंडी रहते हैं, जो दुराचारी रहते हैं, जो ठीक है लोगों को हानि पहुंचाते हैं, उनका जो है ना जीवन बड़ा लंबा रहता है। तो इसी तरह ये भी थे कि बेचारे मतलब कि बहुत ही इन्होंने स्ट्रगल किया हिंदी साहित्य के क्षेत्र में और समाज सुधार में, लेकिन ऊपर वाले को नहीं मंजूर था कि इनकी ज़्यादा दीर्घायु रहे। फिलहाल इनके देहावसान चौंतीस वर्ष में हो गई। इस प्रकार लिखेंगे इनका जीवन परिचय, काफ़ी बार आ चुका है, इस बार ध्यान रखेंगे आएगा। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला फिर जिससे भी जुड़ा क्वेश्चन आएगा। देखिए क्वेश्चन सारे के सारे राष्ट्रीयता से जुड़े हैं, ठीक है। तो निराला की रचनाओं में राष्ट्रीयता का स्वर मुखरित है, प्रमाणित कीजिए, मतलब प्रमाण दीजिए कि है कि नहीं, ठीक है। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इनका पूरा नाम निराला इनको उपाधि है, ठीक है, और इनका पूरा नाम सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है, ठीक है। ऐसे कवि कलाकार हैं जिनका जीवन किसी वाद की सीमा में आबद्ध नहीं होता है। वे कबीर की तरह क्रांतिकारी और कक्कड़ कवि हैं, ठीक है। दोनों रचनाकारों में यदि कोई अंतर है तो या कि कबीर संत पहले और कवि बाद में, और निराला कवि पहले और संत बाद में थे, ठीक है। कविवर निराला बहुमुखी प्रतिभा के धनी साहित्यकार हैं। इनकी रचनाएँ जो थी वो राष्ट्रीयता यानी कि देश प्रेम की अजस्र सरिता प्रवाहित थी, यानी कि जितने रचनाएँ थी वो देश को लेकर थी और राष्ट्रीयता को लेकर थी, ठीक है। और देश के प्रेम के प्रति इन्होंने लोग इस, इससे जुड़े रहे देश से और देश को कुछ समझें, उस प्रकार की इन्होंने रचनाएँ रची हैं, ठीक है। देश के सांस्कृतिक पतन की और निराला जी ने अत्यंत ओजपूर्ण भाषा में संकेतित किया। उनका मानना है कि देश के भाग्याकाश को विदेशी सत्ता के राहु ने अपना ग्रास बना लिया, अतः उसे उस पाप ग्रह से मुक्त कराकर उसकी खोई हुई आस्मिकता को वापस लाना। तो इस प्रकार लिखेंगे निराला जी के राष्ट्रीयता का स्वर मुखरित है, उसके बारे में प्रमाण बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। प्रसाद जी, प्रसाद जी का मतलब हुआ जयशंकर प्रसाद जी की राष्ट्रीय भावना पर प्रकाश डालिए, काफ़ी हेल्पफुल टॉप लेवल का क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है परीक्षा में, तो ध्यान रखेंगे। सिद्ध कवि हमारे जयशंकर प्रसाद जी हैं, इनकी जो रचनाएँ हैं, ठीक है ना, हाँ, ठीक है, वो राष्ट्रीय भावना का स्वर मुखरित है, यानी कि मतलब कि इनकी जो रचनाएं हैं उसमें राष्ट्र की जो भावना है, राष्ट्र का जो प्रेम है, वो सब चीज़ें मुखरित है, उसमें बताई गई हैं, ठीक है। उनकी कृतियाँ देश प्रेम की भावना से ओतप्रोत है, उनमें भारतीय संस्कृति के प्रति अतुल अनुराग है, यानी कि जो इंडियन का, इंडियन जो भारतीय कल्चर रीति रिवाज है, ठीक है, उससे संबंधित रचनाएं हैं, ठीक है। प्रसाद में, प्रसाद जी ने प्रसाद में देश प्रेम एवं जातीय गौरव के प्रति अवस्थाएँ फूट फूट कर भरी पड़ी हैं, यानी कि जाति पात को लेकर, देश प्रेम को लेकर इस तरह की रचनाएं इन्होंने रची हैं, ठीक है। अपने भारत देश पर सर्वस्व न्यौछावर कर देने की उनकी भावना का एक उदाहरण दर्शनीय है, मतलब कि अपने देश के लिए पूरा जीवन अपना, पूरा अपना सब चीज़ न्यौछावर करने के लिए, न्यौछावर करने के लिए एक उदाहरण प्रस्तुत किया है कि जियो जो सदा उसी के लिए, यही अभिमान रहे यही हर्ष, निछावर कर दे हम सर्वस्व हमारा प्यार भारतवर्ष। यानी कि भारत के लिए, अपने देश के लिए हर तरीके से हम न्यौछावर कर देंगे हर चीज़, ठीक है, और हम देश के लिए कुछ भी कर सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और हाई लेवल का तैयार कर लेंगे, ठीक है। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरि औध से भी जुड़ा एक प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलेगा, तैयार कर लीजिएगा, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, जरूर तैयार कर लेंगे, ठीक है, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि रासो काव्य परंपरा पर अपना अपना ही इतिहास स्पष्ट कीजिए। कोई इतना महत्वपूर्ण है लेकिन कभी कदार आ जाता तो प्रस्तुत करना आप लोगों को बताना मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो मैंने बताया है। अगला क्वेश्चन है कि दो महायुद्धों के बीच का समय प्रसाद युग कहलाता है, स्पष्ट कीजिए। ये क्वेश्चन कभी कदार आ जाता है, ठीक है, तो इसको आप तैयार भी कर सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छायावादी काव्य की प्रमुख विशेषताएं, जो कि हाई लेवल का परीक्षा में कई बार पूछा जा चुका है, तो इसके बारे में जरूर हमें डिस्कशन करना चाहिए, जरूर जानना चाहिए, ठीक है। तो कुछ विशेषताएं हैं, जैसे कि छायावादी जो छायावादी युग था, इसके काव्य की यानी कि इसमें की जो रचनाएं हुआ करती इसमें कुछ विशेष चीज़ें थी, वो ये थी कि व्यक्त प्रधानता थी, श्रृंगार प्रियता थी, प्रकृति प्रेम था, ठीक है, कल्पनाधिक्य विरह और अवसाद की प्रधानता थी और नवभाषा शैली थी। प्रमुख कवि थे प्रसाद पंत निराला जी, मतलब छायावाद के कुछ प्रमुख कवि थे प्रसाद जी, यानी कि जयशंकर प्रसाद जी, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, ठीक है, सुमित्रा नंदन पंत जी, महादेवी जी, मैथिली शरण गुप्त जी, माखनलाल चतुर्वेदी जी और बालकृष्ण शर्मा नवीन। इस कविता को आधुनिक काल की सर्वोच्च कविता तक कहा गया है। इसका महत्व बताते हुए डॉक्टर नागेंद्र ने कहा है कि जिसने कामायनी का समृद्ध रूपक पल्लव और युगांत की कला नीरजा के अफ्र भरे नीले गीत परिमल और अनामिका और ठीक है, अंबर चुंबी उड़ान दी, उस कविता का गौरव अक्षय है। ठीक है, उत्तरार्ध में आकर इसी के अंतर्गत स्वच्छतावादी काव्य भी रचा गया, यानी कि इसमें जो रचनाएं हैं और उसके जो रचनाकार हैं उसकी बखान किया गया, उसकी विशेषताएं बताई गई हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप अपनी भाषा में लैंग्वेज में तैयार कर लीजिएगा बस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैथिली शरण गुप्त जी का गुप्त पर टिप्पणी लिखिए, मतलब कुल मिलाकर इनका जीवन परिचय लिखना है, ठीक है। हिंदी साहित्य के उज्जवल नक्षत्र में राष्ट्र कवि के रूप में विख्यात मैथिली शरण जी जो गुप्त जी हैं, इनका जन्म तीन अगस्त अठारह सौ छियासी ईस्वी को झांसी जिले के चिरगांव में हुआ था। इनके पिता सेठ रामचरण और माता काशी बाई दोनों ही वैष्णव थे, ठीक है। पिता रामचरण प्रभु, ठीक है, पिता रामचरण गुप्त प्रभु की भक्ति और आध्यात्म में रुझान के साथ साथ साहित्य में भी रुचि रखते थे, ठीक है। मैथिली शरण जो, जो गुप्त जी थे, इनके जीवन में इनके पिता के आचरणों का बहुत अधिक प्रभाव पड़ा इन पर, ठीक है। इसी तरह आप इसके बारे में परिचय लिखेंगे मैथिली शरण गुप्त जी के बारे में, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला टॉप लेवल का जो कि हमेशा फंसता ही फंसता है कि हिंदी भाषा के राष्ट्रीय काव्य धारा पर प्रकाश डालिए। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है कि हिंदी भाषा के राष्ट्रीय काव्य धारा के समस्त कवियों ने अपने काव्य में देश प्रेम व स्वतंत्रता के उत्कट भावना की अभिव्यक्ति दी है। राष्ट्रीय काव्य धारा के प्रेरणा के रूप में माखनलाल चतुर्वेदी जी ने, ठीक है, हिम की, ठीक है, किरीटनी, ठीक है, हिम तरंगिणी, माता, युगचरण, समर्पण आदि के काव्य कृतियों के माध्यम से उनकी राष्ट्रीय भाव छाया से अवगत हुआ जा सकता है, ठीक है। और इसी प्रकार आप इसका परिचय लिखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। रामधारी सिंह दिनकर की प्रमुख रचनाएं जो कृतियां हैं, जैसे कि प्राणभंग है, रेणुका हुंकार, रसवंती, ठीक है, नीम के पत्ते, सूरज का ब्याह, नील कुसुम, ठीक है, इसी तरह इनकी बहुत सारी रचनाएं हैं, जो कि उर्वशी बहुत प्रमुख रचना इनकी है, ठीक है। और कुरुक्षेत्र भी महत्वपूर्ण रचना है इनकी, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। और इनको जो है ना वो पद्म भूषण से अलंकृत भी किया गया, इस बात को ध्यान रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। और साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है, उर्वशी ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। यानी कुल मिला के ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, इसको जरूर तैयार कर लेंगे। रामधारी सिंह दिनकर से जुड़ा आएगा जरूर, ठीक है। स्वतंत्रता के पश्चात हिंदी काव्य धारा बहुमुखी हो गया, स्पष्ट कीजिए। एक आने की मतलब कि कभी आता कभी नहीं आता, और आपकी परीक्षा में आ भी सकता नहीं भी आ सकता। एक बार पूछा गया था तो मैंने सोचा इंक्लूड कर दें। रामधारी सिंह दिनकर से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, चाहे ये आए या फिर ऊपर भी मैंने जो आपको बताया वो आए, ठीक है। और आधुनिक व राष्ट्रीय हिंदी काव्य का प्रारंभ भारतेंदु युग या फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र की प्रेरणा से हुआ है, स्पष्ट कीजिए। यानी कि आधुनिक व राष्ट्रीय हिंदी काव्य का आरंभ जो है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की प्रेरणा से हुआ। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा, टॉप लेवल का है, ठीक है, तैयार कर लेंगे पूरी अच्छे से एकदम सिंपल भाषा में परिभाषा आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत की है, ठीक है। द्विवेदी युग में नारियों के प्रति सम्मानजनक दृष्टिकोण को अपनाया गया है, स्पष्ट कीजिए। देखिए ये मैंने सोचा कि भैया नारियों से जुड़ा क्वेश्चन ज़्यादातर परीक्षा में मतलब कि इनको ज़्यादा प्रायोरिटी की जाती है, ठीक है, इन से जुड़ा क्वेश्चन एक आध ना एक आध परीक्षा में जरूर पूछ लिया जाता है, तो मैंने सोचा कि ये क्वेश्चन जरूर प्रस्तुत कर दिया जाए ताकि हो सकता आ ही जाए महिलाओं और नारियों से जुड़ा क्वेश्चन प्रस्तुत कर दिया जाता है, तो वही मैंने इसमें इंक्लूड किया है, ठीक है। आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। और इसी तरह सेम क्वेश्चन एक और भी है, द्विवेदी युग में सामाजिक सुधार की भावना जागृत हुई, स्पष्ट कीजिए। द्विवेदी युग में जो समाज सुधार है उसके बारे में जो जागृत लोगों के अंदर भावना है, लोगों के अंदर जो जिज्ञासा है वो उत्पन्न हुई है भारतीय, ठीक है, द्विवेदी युग में, ठीक है, समाज सुधार के लिए, तो उसके बारे में आपको लिखना है। द्विवेदी युग से जुड़ा भी एक दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ध्यान रखेंगे, ठीक है आप सभी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंद्र बरदाई का साहित्यिक परिचय दीजिए। ये तो गारंटी वाला क्वेश्चन है जो कि आएगा ही आएगा, ठीक है। आदिकालीन साहित्य में रासो परंपरा का विशेष महत्व है। इसमें पृथ्वीराज रासो का अपना स्थान है। इसके रचयिता चंद्र बरदाई हिंदी साहित्य के आदि महाकवि हैं, ठीक है। क्या है? चंद्र बरदाई हिंदी साहित्य के आदि महाकवि हैं। जिस प्रकार शिवाजी के साथ कविवर भूषण का नाम अनंत काल तक जुड़ा रहेगा, उसी प्रकार पृथ्वीराज चौहान के साथ चंद्र बरदाई का नाम भी, ठीक है, चिरस्थायी रहेगा। तो इस प्रकार इनके बारे में लिखेंगे, और भी परिचय है, ठीक है, इनके बारे में तैयार कर लेंगे, ठीक है। और काफ़ी टॉप लेवल का क्वेश्चन एग्जाम के लिए पूरी जानकारी यहाँ पर प्रस्तुत है और एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है चंद्र बरदाई और उनकी प्रमुख जो रचना है, ठीक है, जिसका क्या नाम है बताइए कमेंट सेक्शन में आप लोग, क्या नाम है इनकी रचना का? पृथ्वीराज रासो, ठीक है। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, परीक्षा में आता है हमेशा, ठीक है। तो आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलेगी। ये नहीं कह रहा हूँ कि पूरे के पूरे क्वेश्चन इसी में से आएंगे, लेकिन काफ़ी क्वेश्चनों से आपको हेल्प मिलेगी इसमें से, ठीक है। मतलब कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको परीक्षा में जरूर देखने को मिलेंगे। बाकी हमने इसकी महासंग्राम वीडियो डाल रखी है, उसको जरूर देख लीजिएगा, उसमें भी इसे आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। जय हिंद।